हेलो दोस्तों, welcome back. आप देख रहे हैं Updated Gyan। हम सब जानते हैं कि हमारे देश की राजनीति में बहुत बड़े-बड़े दिग्गज और महान राजनेता हुए हैं, जिन्होंने हमारे देश को बुलंदियों तक पहुंचाने का काम किया है, जिनमें जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, पीवी नरसिम्हा राव और अटल बिहारी वाजपेयी और वर्तमान प्रधानमंत्री Narendra Modi जी हैं, जो आज विश्व भर में विख्यात हैं। आज का यह वीडियो Narendra Modi जी के संघर्ष से लेकर शिखर तक की कहानी कहेगा। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Updated Gyan। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Narendra Modi जी का पूरा नाम Narendra Damodardas Modi है। इनका जन्म 17 सितंबर 1950 गुजरात में हुआ था। 26 मई 2014 से अब तक लगातार दूसरी बार वे भारत के प्रधानमंत्री बने हैं तथा Varanasi से लोकसभा सांसद भी चुने गए हैं। वे भारत के प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले स्वतंत्र भारत में जन्मे प्रथम व्यक्ति हैं। इससे पहले वे 7 अक्टूबर 2001 से 22 मई 2014 तक गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। Modi जी भारतीय जनता पार्टी भाजपा एवं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के सदस्य भी हैं। वडनगर के एक Gujarati परिवार में पैदा हुए Modi ने अपने बचपन में चाय बेचने में अपने पिताजी की मदद की और बाद में अपना खुद का स्टॉल चलाया। 8 वर्ष की आयु में वे आरएसएस से जुड़े, जिसके साथ एक लंबे समय तक संबंधित रहे। स्नातक होने के बाद उन्होंने अपने घर छोड़ दिया। Modi जी ने 2 साल तक भारत भर की यात्रा की और अनेकों धार्मिक केंद्रों का दौरा किया। 1970 में वे गुजरात लौटे, उनके बाद अहमदाबाद चले गए। 1971 में वह आरएसएस के लिए पूर्ण कार्य कार्यकर्ता बन गए। 1975 में देश भर में आपातकाल की स्थिति के समय उन्हें कुछ समय के लिए अज्ञातवास करना पड़ा। 1985 में वे बीजेपी से जुड़े और 2001 तक पार्टी पदानुक्रम के भीतर कई पदों पर कार्य किया, जहां से वे धीरे-धीरे भाजपा में सचिव के पद पर पहुंच गए। 2001 में गुजरात के भुज में भूकंप के आने के बाद गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री केशुभाई पटेल के असफल स्वास्थ्य और खराब सार्वजनिक छवि के कारण श्री नरेंद्र मोदी जी को 2001 में गुजरात के मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त किया गया। श्री नरेंद्र मोदी जी शीघ्र ही विधायी विधानसभा के लिए चुने गए। 2001 के गुजरात दंगों में उनके प्रशासन को कठोर माना गया। इस समय उनके संचालन की भी आलोचना हुई। हालांकि गुजरात दंगों में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नियुक्त विशेष जांच कमेटी एसआईटी को अभियोजन पक्ष की कार्यवाही आरंभ करने के लिए कोई प्रमाण नहीं मिला और उन्हें सर्वोच्च न्यायालय द्वारा क्लीन चिट मिल गई। गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में उनकी नीतियों को आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए श्रेय दिया गया। वे गुजरात राज्य के चौदहवें मुख्यमंत्री रहे। उन्हें उनके अच्छे कामों के कारण गुजरात की जनता ने लगातार चार बार 2001 से लेकर 2014 तक गुजरात का मुख्यमंत्री चुना। गुजरात विश्वविद्यालय से राजनीति विज्ञान में स्नातकोत्तर डिग्री प्राप्त श्री नरेंद्र मोदी विकास पुरुष के रूप से जाने जाते हैं और वर्तमान समय में देश के सबसे लोकप्रिय नेताओं में से हैं। टाइम पत्रिका ने मोदी को पर्सन ऑफ द ईयर 2013 के 42 उम्मीदवारों की सूची में शामिल किया है। अटल बिहारी वाजपेयी की तरह नरेंद्र मोदी एक राजनेता और कवि भी हैं। वे Gujarati भाषा के अलावा हिंदी में भी देश प्रेम से ओतप्रोत कविताएं लिखते हैं। उनके नेतृत्व में भारत की प्रमुख विपक्षी पार्टी भारतीय जनता पार्टी ने 2014 का लोकसभा चुनाव लड़ा और दो सौ बयासी सीटें जीतकर अभूतपूर्व सफलता प्राप्त की। एक सांसद के रूप में उन्होंने उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक नगरी Varanasi एवं अपने गृह राज्य गुजरात के बड़ोदरा संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ा और दोनों जगहों से बेहतरीन जीत दर्ज की। उनके राज में भारत का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एवं बुनियादी सुविधाओं पर खर्च तेजी से बढ़ा है। उन्होंने अफसरशाही में कई सुधार किए तथा योजना आयोग को हटाकर नीति आयोग का गठन किया। इसके बाद वर्ष 2019 में भारतीय जनता पार्टी ने उनके नेतृत्व में दोबारा चुनाव लड़ा और इस बार पहले से भी ज़्यादा बड़ी जीत दर्ज की। पार्टी ने कुल 303 सीटों पर जीत हासिल की। भाजपा के समर्थक दलों ने यानी राजग को कुल तीन सौ अट्ठावन सीटें प्राप्त हुईं। 30 मई 2019 को शपथ ग्रहण कर नरेंद्र मोदी लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री बने।
2019 के आम चुनाव में उनकी पार्टी की जीत के बाद उनके प्रशासन ने जम्मू और कश्मीर की विशेष राज्य का दर्जा को रद्द कर दिया। उनके प्रशासन ने नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 भी पेश किया, जिसके परिणामस्वरूप देश भर में व्यापक विरोध प्रदर्शन हुए। मोदी अपने हिंदू राष्ट्रवादी विश्वासों और 2002 के गुजरात दंगों के दौरान उनकी कथित भूमिका पर घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विवाद का एक आंकड़ा बना हुआ है, जिसे एक बहिष्कारवादी सामाजिक एजेंडे के प्रमाण के रूप में उद्घृत किया गया है। आज जब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तिहत्तर वर्ष के हो गए हैं, तो यह एक साधारण चाय विक्रेता से एक वैश्विक राजनेता तक की उनकी उल्लेखनीय यात्रा को प्रतिबिंबित करने का अवसर है। यह उनके साहसिक और साहसी नेतृत्व की सराहना करने का भी अवसर है, जिसने भारत को कई मायनों में बदल दिया है। उनका नेतृत्व दूरदर्शी निर्णयों और अटूट दृढ़ संकल्प के प्रभावशाली रिकॉर्ड द्वारा चिन्हित है। दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान मोदी की कूटनीतिक क्षमता चमक उठी और उन्होंने वैश्विक मंच पर भारत की भागीदारी को आगे बढ़ाया। वह वह करने में कामयाब रहे जिसे असंभव माना जाता था, पश्चिम और रूस को एक संयुक्त घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर करने के लिए सहमत करना, जो भारत के one earth one family one future के जी ट्वेंटी मंत्र के अनुरूप था। जलवायु कार्रवाई और नवीकरणीय ऊर्जा निवेश के प्रति उनकी प्रतिबद्धता को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशंसा मिली है। 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन नेट जीरो एमिशन हासिल करने की भारत की प्रतिज्ञा और महत्वाकांक्षी one earth one world one grid पहल ने स्थायी भविष्य की दिशा में एक महत्वपूर्ण प्रगति को चिन्हित किया है। विदेशों में गूंजती मोदी की दहाड़ न सिर्फ मोदी बल्कि भारत की सॉफ्ट पावर का भी प्रदर्शन है। भारी भीड़ और अंतर्राष्ट्रीय प्रशंसा ने वैश्विक मंच पर भारत की स्थिति को ऊंचा बढ़ाया है। मई 2023 में जापानी शहर हिरोशिमा में क्वाड बैठक के दौरान अमेरिकी राष्ट्रपति बिडेन ने मजाकिया अंदाज में उनका ऑटोग्राफ लेने की बात कही। यह मोदी के वैश्विक कद का प्रमाण था। ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मोदी के बहुत बड़े प्रशंसक हैं। वह अपने मासिक रेडियो कार्यक्रम मन की बात के माध्यम से भी लोगों से बातचीत करते हैं, जहां वह विभिन्न मुद्दों पर अपने विचार साझा करते हैं और श्रोताओं से सुझाव आमंत्रित करते हैं।
लेकिन कई लोगों ने मीडिया को जानकारी देने से कतराने के लिए प्रधानमंत्री की आलोचना की है। उन्होंने अभी तक एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है। हालांकि यह उन्हें जनता से जोड़ने से नहीं रोकता। बीजेपी की मजबूत सोशल मीडिया सेना भी उनके संदेशों को फैलाने में मदद करती है। प्रधानमंत्री ने जनता, विशेषकर युवाओं से सीधे जुड़ने के लिए सोशल मीडिया और प्रौद्योगिकी के उपयोग में भी महारत हासिल कर रखी है। लेकिन मोदी के नेतृत्व का कोई भी विश्लेषण आलोचनाओं को संबोधित किए बिना पूरा नहीं होता। कुछ लोगों का तर्क है कि उनके आर्थिक सुधारों से हमेशा हाशिए पर रहने वाले लोगों को फ़ायदा नहीं हुआ है और उनके कार्यकाल के दौरान धार्मिक तनाव को लेकर चिंताएं पैदा हुई हैं। भारत के नेता के रूप में उन पर इन चुनौतियों से निपटने की जिम्मेदारी है। पश्चिमी मीडिया विशेष रूप से आलोचनात्मक रहा है। टाइम पत्रिका ने एक बार उन्हें भारत का प्रमुख विभाजक करार दिया था। आने वाले आगामी लोकसभा चुनावों में अगर भारतीय जनता पार्टी की बहुमत के साथ जीत होती है तो मुझे लगता है कि भारत का भविष्य बहुत उज्जवल होने वाला है। मोदी जी के नेतृत्व में भारत आने वाले वर्षों में नई ऊंचाइयों को छुएगा और विश्व की पांचवी नहीं, मैं समझता हूँ तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनकर उभरेगा और विश्व में भारत का कद बहुत ऊंचा होने वाला है। अगर आपको मोदी जी के संघर्ष से शिखर तक का वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहें updated Gyan. Thank you so much.